जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों, मेरे चैनल में स्वागत है आप सभी का। आज ये वीडियो मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ, इसमें महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक की तरफ से एक आदेश आया है, जो कि epathshala 6.0 के क्रियान्वयन के संबंध में है। आप सभी जानते हैं कि कोरोना को देखते हुए विद्यालय अक्सर बच्चों के लिए बंद हो जाते हैं, को ऑनलाइन काम दिया जाता है। तो ये अप्रैल 2020 से ऑनलाइन काम जो epathshala का शुरू किया था, उसके डिफरेंट फेज़ में epathshala 5.0 तक अभी हम काम देते आ रहे थे। अब मिशन प्रेरणा की epathshala 6.0 के क्रियान्वयन के संबंध में भी आदेश आ गया है। इसके अनुसार सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के पत्रांक कितने दिनांक 16 जनवरी 2022 के संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसमें निर्देशित किया गया है कि कोविड संक्रमण की रोकथाम के दृष्टिगत प्रदेश के कक्षा 1 से 8 तक समस्त परिषदीय सहायता प्राप्त मान्यता प्राप्त कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, अन्य बोर्ड के विद्यालय दिनांक 23 जनवरी 22 तक बंद रहेंगे और छात्र छात्राएँ विद्यालय में उपस्थित नहीं होंगे। विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 संबंधी कार्य एवं अन्य प्रशासकीय कार्यों के लिए समय समय पर निर्गत निर्देशों के अनुपालन हेतु शिक्षक, शिक्षणेतर कर्मचारियों की उपस्थिति विद्यालय में अनिवार्य होगी तथा परिषदीय विद्यालयों में इनकी उपस्थिति कोविड प्रोटोकॉल एवं शासन आदेश संख्या जो कि 10 जनवरी 2022 का है द्वारा जारी गाइडलाइन का पूर्णतः अनुपालन करते हुए सुनिश्चित की जाएगी। अवगत कराना है कि शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वर्ष 2026 से 27 तक प्राथमिक कक्षाओं में सार्वभौमिक मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान प्राप्त करने के लिए ग्रेड 3 तक सभी बच्चों में पढ़ने लिखने की और संख्या ज्ञान में ग्रेड स्तर की अपेक्षित योग्यताएँ प्राप्त करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान मिशन निपुण भारत का शुभारंभ किया गया। तत्क्रम में निपुण भारत मिशन के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु शासन आदेश संख्या दिनांक 23 दिसंबर 2021 को जारी किया गया। कक्षा 1 से 8 तक शिक्षा ग्रहण कर रहे छात्र छात्राओं की शैक्षणिक गतिविधियों, सीखने की क्षमता पर कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े, इसके लिए बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा अप्रैल 2020 से ही मिशन प्रेरणा की epathshala चालन किया जा रहा है। मिशन प्रेरणा की epathshala के अंतर्गत 5 चरणों में दूरदर्शन, आकाशवाणी, व्हाट्सएप के माध्यम से अभिभावकों, बच्चों तक शैक्षणिक सामग्री पहुंचाई गई। शिक्षकों द्वारा मोहल्ला कक्षाओं का सफलतापूर्वक संचालन किया गया। तत्क्रम में बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा वर्तमान में भी बच्चों तक शत प्रतिशत पहुंच सुनिश्चित करने के लिए epathshala का छठवां चरण प्रारंभ किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत विद्यालयों और शिक्षकों द्वारा निम्नवत गतिविधियों का संचालन किया जाएगा।
सबसे पहले है शैक्षणिक सामग्री का प्रेषण। epathshala के संचालन हेतु राज्य स्तर से कक्षावार एवं विषयवार शैक्षणिक सामग्री व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से प्रेषित की जाएगी, जिसे शिक्षकों द्वारा प्रेरणा साथी अभिभावकों के व्हाट्सएप ग्रुप पर साझा किया जाएगा। प्रत्येक शनिवार को साप्ताहिक क्विज प्रतियोगिता संबंधी सामग्री प्रेषित की जाएगी। राज्य स्तर से प्रेषित शैक्षणिक सामग्री के अतिरिक्त शिक्षकों द्वारा भी विषय पर आधारित शैक्षणिक सामग्री प्रेरणा साथी एवं अभिभावकों के माध्यम से बच्चों को उपलब्ध कराई जाए। साझा की गई सामग्री पर बच्चों को अभ्यास एवं हल करने के लिए निरंतर प्रोत्साहित किया जाए। Prerna Lakshya app, read along app और दीक्षा पर उपलब्ध शैक्षणिक सामग्री से प्रेरणा साथी बच्चों एवं अभिभावकों को जागरूक किया जाए एवं उक्त ऐप के माध्यम से बच्चों को पढ़ने के लिए प्रेरित किया जाए। दूसरा है 100 डेज रीडिंग campaign का संचालन। निपुण भारत के अंतर्गत 100 days reading campaign की शुरुआत की गई है। तत्क्रम में राज्य परियोजना कार्यालय के पत्रांक इतने दिनांक 3 जनवरी 2022 के माध्यम से विस्तृत दिशा निर्देश प्रेषित किए गए हैं। साप्ताहिक रूप से गतिविधियों की सूची, इन्फोग्राफिक्स आदि प्रेषित किए जा रहे हैं। कोविड महामारी के कारण जब तक बच्चे विद्यालय में नहीं आ रहे हैं तब तक निम्न आधार पर 100 days reading campaign का संचालन किया जाए। 100 days reading campaign के अंतर्गत जो भी सामग्री आ रही है वो मैं आपके साथ पहले से ही प्रेषित कर रही हूँ, आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आप उसको देख ले रहे हैं। 100 days reading campaign के अंतर्गत गतिविधियों का साप्ताहिक कैलेंडर तैयार किया गया है, जिसे बच्चों, माता-पिता, भाई-बहनों एवं परिवार के अन्य सदस्यों की सहायता से किया जाना है। तत्क्रम में अभिभावकों एवं समुदाय की सक्रिय प्रतिभागिता सुनिश्चित करने के लिए राज्य स्तर से प्रेषित साप्ताहिक गतिविधियों के कंटेंट नियमित रूप से प्रेरणा साथी, बच्चे, अभिभावकों को व्हाट्सएप आदि के माध्यम से उपलब्ध कराए जाएं। अभियान को प्रभावी बनाने के लिए प्रति सप्ताह निर्धारित गतिविधियां संपन्न कराई जाएं, जिससे कि दिए गए सप्ताह में गतिविधियों को दोहराया जा सके। अंततः इसे समझकर साथियों और भाई बहनों के साथ स्वतंत्र रूप से क्रियान्वित करने में बच्चे सक्षम हो सकें। रीडिंग campaign की सामग्री मोहल्ला कक्षाओं के माध्यम से बच्चों एवं अभिभावकों को साझा की जाए। जनपद, ब्लॉक, पंचायत स्तर पर कार्यरत स्वयंसेवी संस्थाओं से भी अपेक्षित सहयोग लिया जा सकता है। प्रेरणा साथी एवं प्रेरणा सारथी द्वारा इस अभियान के संचालन हेतु बच्चों को घर पर ही पठन सामग्री उपलब्ध कराई जाए। प्रेरणा साथी से सहयोग बच्चों की ऑनलाइन शिक्षा की निरंतरता को बनाए रखने के लिए पूर्व की भांति प्रेरणा साथी के रूप में शैक्षिक सहायता देने के लिए तत्पर निकट रिश्ते सहायता देने के लिए तत्पर निकट रिश्तेदार, पड़ोसी, स्कूल समुदाय के ऐसे शुभचिंतक की जाए जिनकी शिक्षा के क्षेत्र में रुचि हो, जिनके पास स्वयं का स्मार्टफोन और इंटरनेट सुविधा उपलब्ध हो। प्रेरणा साथी से निम्न बिंदुओं के संबंध में सहयोग के लिए अनुरोध किया जाए। पहला, प्रेरणा साथी के स्मार्टफोन में Prerna Lakshya app, read along app एवं दीक्षा ऐप इंस्टॉल करने हेतु अनुरोध किया जाए।
राज्य स्तर से प्रेषित साप्ताहिक सामग्री अपने आसपास मोहल्ले के बच्चों को व्हाट्सएप के माध्यम से साझा करने के लिए प्रेरित किया जाए। जिन अभिभावकों के पास स्मार्टफ़ोन नहीं है, उन बच्चों को अभिभावकों की उपस्थिति में प्रेरणा साथी द्वारा प्रतिदिन कम से कम तीस मिनट तक Prerna Lakshya app, read along app एवं दीक्षा ऐप का प्रयोग करते हुए अभ्यास कार्य कराने हेतु प्रेरित किया जाए। प्रत्येक शनिवार को आयोजित होने वाली साप्ताहिक क्विज में बच्चों को प्रतिभाग करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। मोहल्ला कक्षाओं का संचालन। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए शिक्षकों द्वारा पूर्व की भांति मोहल्ला कक्षाओं का संचालन किया जाए। मोहल्ला कक्षाओं के प्रभावी संचालन हेतु निर्देश निम्न है। पहला, प्रधानाध्यापक द्वारा ग्राम प्रधान विद्यालय प्रबंध समिति के सदस्यों एवं अभिभावकों से अपेक्षित सहयोग प्राप्त करते हुए मोहल्ला कक्षाओं के संचालन के लिए सार्वजनिक स्थान जैसे पंचायत भवन, ग्राम सचिवालय, खेल का मैदान आदि का निर्धारण किया जाए। मोहल्ला कक्षाओं के संचालन के समय बच्चों को दूर दूर बैठाकर पठन पाठन कराया जाए तथा राज्य स्तर से प्रेषित सामग्री बच्चों के साथ साझा की जाए। मोहल्ला कक्षाओं के संचालन में कोविड प्रोटोकॉल का पूर्णतः अनुपालन किया जाए। बच्चे और शिक्षक मास्क लगाएँ, दो गज की दूरी पर बैठे, सैनिटाइज़र भी यूज़ करें। बच्चों को शिक्षण योजना के अनुसार गतिविधियाँ कराई जाएँ और उनकी दिनचर्या से संबंधित क्रियाकलाप, विषय वस्तु पर आधारित कार्य, अभ्यास कार्य आदि कराए जाएँ और इसका डॉक्यूमेंटेशन भी किया जाए। यहाँ ध्यान दीजिए, डॉक्यूमेंटेशन भी करना है। जो भी आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, चाहे मोहल्ला पाठशाला में, चाहे epathshala के अंतर्गत, आपको उसका डॉक्यूमेंटेशन भी करना है। विद्यालय के सभी शिक्षकों द्वारा गाँव में शिक्षण कार्य के पश्चात विद्यालय आकर प्रतिदिन के कार्यों, प्रक्रिया, समस्याओं पर चर्चा करके अगले दिन के लिए मोहल्ला कक्षाओं के संचालन के लिए कार्य योजना बनाई जाए। विभाग द्वारा उपलब्ध कराई गई ई लर्निंग सामग्री और वीडियो के साथ साथ बच्चों की पाठ्य पुस्तकों, कार्य पुस्तिकाओं एवं लाइब्रेरी बुक्स को शिक्षण कार्य में सम्मिलित किया जाए। जिन अभिभावकों द्वारा मोहल्ला कक्षाओं में बच्चों को नहीं भेजा जा रहा है, ऐसे परिवारों को चिन्हित किया जाए और होम विजिट के माध्यम से उनकी काउंसलिंग करते हुए मोहल्ला कक्षाओं में बच्चों की प्रतिभागिता सुनिश्चित कराई जाए, यानी कि कोई भी बच्चा छूटने ना पाए। epathshala के संचालन हेतु अन्य जो निर्देश हैं वो इस प्रकार हैं। विद्यालय द्वारा कक्षावार सभी बच्चों के अभिभावकों का एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाए। शिक्षकों द्वारा राज्य स्तर से भेजी गई शैक्षणिक सामग्री को उक्त व्हाट्सएप ग्रुप में साझा किया जाए। शिक्षकों द्वारा भी अपनी तरफ से प्राथमिकता के आधार पर विषयगत शैक्षणिक सामग्री प्रेषित की जाए। बच्चों को हल करने व अभ्यास करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। ऐसे बच्चे जिनके अभिभावक व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, उन बच्चों के परिवार में जो भी पढ़े लिखे सदस्य हों उनको सप्ताह में एक दिन विद्यालय में आमंत्रित करें, पूरे सप्ताह की कार्य योजना से अवगत कराएँ और उनके द्वारा बच्चों को घर पर पढ़ने, सीखने, समझने के लिए अनुरोध किया जाए। कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया जाए।
विद्यालय में एक समय में दस अभिभावकों से अधिक को ना बुलाया जाए। प्रधानाध्यापक द्वारा विद्यालय में कार्यरत सभी शिक्षकों, शिक्षा मित्रों और निर्देशकों के मध्य बच्चों का कक्षावार और संख्यात्मक विभाजन सुनिश्चित किया जाए, जिससे कि सभी शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, अभिभावकों से संपर्क स्थापित किया जा सके। अभिभावकों से संपर्क के दौरान बच्चों की पढ़ाई की समीक्षा, अध्ययन संबंधित समस्याओं का निराकरण एवं बच्चों को विषय से संबंधित पाठों के बारे में जानकारी प्रदान की जाए। epathshala के संचालन के माध्यम से यह भी सुनिश्चित किया जाए कि बच्चे पूर्व में पढ़ाए गए पाठों, कराई गई गतिविधियों को स्मरण रखें, वर्तमान में सीखने की प्रक्रिया से जुड़े रहें। इसलिए आवश्यक है कि सिखाए गए सभी विषयों पर उनका नियमित मूल्यांकन हो। शिक्षकों एवं अभिभावकों के मध्य निरंतर संपर्क बना रहे। बच्चों द्वारा किए गए अभ्यास कार्य को व्हाट्सएप अभिभावक के माध्यम से चेक किया जाए। गृह कार्य का मूल्यांकन कर अभिभावकों से सीखने की प्रगति को साझा किया जाए। प्रेरणा पोर्टल पर भाषा एवं गणित के कार्यपत्रक भी अपलोड किए गए हैं। शिक्षकों द्वारा उक्त कार्यपत्रों की सहायता से बच्चों के अभ्यास कार्य कराए जा सकते हैं। आपको ये कार्यपत्रक मेरे चैनल पर भी मिल जाएँगे। मेरा telegram channel है, उसमें सभी कक्षाओं के कार्यपत्रक आपको मिल जाएँगे। कोविड नाइन्टीन महामारी की स्थिति में शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा बच्चों के बीच निरंतर सीखने को सक्षम करने के लिए आत्मनिर्भर भारत के तहत 1 सितंबर 2020 को पीएम ई विद्या पहल शुरू की गई, जिसके अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए 6000 से अधिक पाठ्यक्रम आधारित वीडियो कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। सपोर्टिव सुपरविज़न या जो भी ये epathshala कार्यक्रम होगा उसका सपोर्टिव सुपरविज़न किया जाएगा, जो कि प्राचार्य डाइट जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के नेतृत्व में होगा। अनुश्रवण उसी प्रकार किया जाएगा जिस प्रकार पहले की epathshala के संबंध में किया जाता रहा है, उसी प्रकार किया जाएगा। मिशन प्रेरणा की epathshala फेज सिक्स के क्रियान्वयन का राज्य स्तर से निरंतर अनुश्रवण सुनिश्चित किया जाएगा। इसलिए निर्देशित किया जाता है कि मिशन प्रेरणा की epathshala के सफल संचालन हेतु जनपद स्तर पर कार्य योजना विकसित करते हुए उपरोक्त अनुसार कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। और ये आदेश है हम हमारी महानिदेशक जी का, अनामिका सिंह जी का। इसके बाद जो बिंदु हैं जिन पर शिक्षक संकुल, ब्लॉक और जनपद स्तरीय बैठकों में समीक्षा की जाएगी। सबसे पहला बिंदु है 100 days reading campaign की साप्ताहिक प्रगति, शिक्षकों द्वारा संचालित मोहल्ला कक्षाओं की संख्या की समीक्षा, epathshala के संचालन हेतु विकसित किए गए व्हाट्सएप ग्रुप में सम्मिलित अभिभावकों की संख्या और प्रगति, epathshala के संचालन में विद्यालयवार प्रेरणा साथियों की संख्या, प्रगति की अद्यतन समीक्षा, दीक्षा ऐप, प्रेरणा लक्ष्य ऐप एवं रीड अलोंग ऐप डाउनलोड करने वाले बच्चों अभिभावकों की संख्या, प्रगति की अद्यतन समीक्षा, राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से साझा की की जाने वाली शिक्षण सामग्री की पहुँच एवं उपयोगिता की समीक्षा, व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से साप्ताहिक क्विज प्रतियोगिता में प्रतिभाग कर रहे बच्चों की संख्या और प्रगति की समीक्षा।
केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान की तरफ से एक लेटर 16 जनवरी 2022 को जारी किया गया है, जो कि शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार की पीएम ई विद्या पहल के तहत शैक्षिक टीवी और रेडियो सामग्री के व्यापक प्रसार हेतु है, जिसमें ये कहा गया है कि पूर्व की भांति पुनः रेडियो और टीवी पर फिर से कक्षा एक से लेकर बारह तक विभिन्न पाठ्यक्रम का प्रसारण किया जाएगा। हम अपने बच्चों को ये भी देखने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। तो इस तरह epathshala 6.0 का आरंभ हो चुका है और अब इसके अंतर्गत जो हमें सामग्री प्राप्त होगी वो मेरे चैनल पर समय-समय पर शेयर कर दी जाएगी। तो मेरे चैनल पर बने रहिएगा। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।